Phonepe का नया एक UPI pin बनाना चाहते हैं, उसका भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो सारा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा कि कैसे UPI pin जो है बनाया जाता है। आप नया बनाना चाहते हैं तो आपको पास में जो है एटीएम कार्ड रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एटीएम कार्ड की ही डिटेल से आप जो है UPI pin reset कर सकते हैं, फॉरगेट कर सकते हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से PhonePe का UPI pin जनरेट किया जाता है।
सबसे पहले जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम जो है यहाँ पे PhonePe एप्लीकेशन ओपन कर चुके हैं। तो यहाँ पे जो है एप्लीकेशन जैसे ही ओपन करेंगे फ़ोन पे, तो यहाँ पे कुछ आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए नीचे में एक ऑप्शन आपको मिल जाता है माई मनी का। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे माई मनी के ऊपर, उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको मिल जाता है यूपीआई का। तो बैंक अकाउंट नीचे में लिखा हुआ है, तो यहाँ पे यूपीआई के ऊपर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जिस भी अकाउंट का आपको जो है UPI pin Change करना चाहते हैं या नया बनाना चाहते हैं, रीसेट करना चाहते हैं, उस अकाउंट के ऊपर आप सेलेक्ट करेंगे। तो फाइनली मेरे पास जो है दो अकाउंट, मैं जो हूँ सिक्स वन वन फोर का जो है, जो कि मेरा स्टेट बैंक का है, तो यहाँ पे इसी का हमको Change करना है। तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, अगर आपका एक अकाउंट है तो उसी पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम इस अकाउंट पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं भीम UPI pin. तो यहाँ पे देखिए रीसेट का भी एक ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पे Change का भी ऑप्शन है। तो यहाँ पे अगर आप रीसेट करना चाहते हैं, नया बनाना चाहते हैं अपना UPI pin, तो यहाँ पे आपको जो है एटीएम या डेबिट कार्ड का जो यहाँ पे लास्ट का छः डिजिट आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। जैसे कि हम यहाँ पे लास्ट का सिक्स डिजिट इंटर कर देते हैं। उसके बाद आपको जो है वैलिडिटी आपके एटीएम कार्ड का कितना है वो आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम इसको जो है इंटर कर लेते हैं। उसके बाद आपको जो है कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी देना होगा। उसके बाद कौन सा आप पिन सेट करना चाहते हैं आप वहाँ पे जो है यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद कंफर्मेशन के लिए फिर से जो है आप अपना यहाँ पे कंफर्म UPI pin देंगे। उसके बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं भीम UPI pin सक्सेसफुली रीसेट हो चुका है। तो यहाँ पे जो है इसी तरीके से आप जो है Change भी कर सकते हैं और रीसेट भी कर सकते हैं, नया बना भी सकते हैं।
सो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा।